जी टीवी का शो Rab Se Hai Dua अब Generation Leap लेने जा रहा है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर शो के Generation Leap को लेकर अब तक क्या क्या अपडेट्स सामने आई हैं। पहले खबरें आई थी कि Rab Se Hai Dua show off air हो जाएगा, लेकिन मेकर्स ने शो को चलाने का फैसला किया है और शो में अब Generation Leap आएगा, जिसके की बात से शो की कहानी और स्टारकास्ट पूरी तरह से बदलने वाली है। करणवीर शर्मा और अदिति शर्मा जैसे शो के लीड स्टार्स शो को अलविदा कह रहे हैं और अब शो में एक नया लीड पेयर देखने को मिलेगा। खबरें हैं कि अब शो में मेल लीड में नजर आने वाले हैं actor Dheeraj Dhoopar. Dheeraj Dhoopar Indian television industry के एक वेल नाउन एक्टर हैं, जिनको कि कुंडली भाग्य शो से पहचान मिली। तो वहीं ये शेर दिल शेरगिल जैसे शोज़ में भी दिखाई दिए। तो वहीं इस शो में फीमेल लीड के लिए दो एक्ट्रेसेस को लिया गया है। पहली है एक्ट्रेस Kritika Singh Yadav. एक्ट्रेस Kritika Singh Yadav इससे पहले कलर्स टीवी के शो प्यार के सात वचन धर्मपत्नी में लीड रोल करती नजर आई हैं और अब ये Dheeraj Dhoopar के अपोजिट फीमेल लीड में दिखाई देंगी। तो वहीं दूसरी एक्ट्रेस हैं Seerat Kapoor. Seerat Kapoor भी कुछ ही समय पहले इमली शो में लीड रोल करती दिखाई दी और अब ये Rab Se Hai Dua शो में पैरेलल लीड रोल करती दिखाई देने वाली हैं। और इनके अलावा शो में एंट्री हो रही है एक्ट्रेस रेमोन कक्कड़ की। रेमोन कक्कड़ शो में नई दुआ हैदर के किरदार में नजर आने वाली हैं। रेमोन इससे पहले क्यों थे दिल छोड़ आए जैसे शोज का हिस्सा रह चुकी हैं। शो में नए Generation Leap की कहानी कब से शुरू होगी यह फिलहाल रिवील नहीं हुआ है। तो अब यह देखने वाली बात होगी कि आखिर लीप के बाद से इस शो को कितना पसंद किया जाता है। आप Rab Se Hai Dua के Generation Leap के लिए कितने एक्साइटेड हैं, हमें बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।